So hello everyone, my name is Prince and फिर से एक नए video में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस video में हम बात करने वाले हैं azithral Drop ke bare mein। सो दोस्तों ये जानेंगे कि azithral Drop का यूज बच्चों में किन कंडीशन में करवाया जाता है, इसके मार्केट में प्राइस क्या होते हैं, इसका डोज क्या होता है और इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकते हैं। सो दोस्तों टाइम वेस्ट न करते हुए जानकारी को शुरू करते हैं। सो गाइस सबसे पहले हम बात कर लेते हैं azithral Drop में मिले हुए इंग्रेडिएंट्स के बारे में। तो दोस्तों इसमें azithromycin साल्ट होता है। और दोस्तों हम बात करें इसके यूज के बारे में तो इसका यूज जो है छोटे बच्चों में यदि उन्हें गले में सूजन आ जाती है, उनको टॉन्सिल्स वगैरह हैं, तो ऐसी कंडीशन में ये बहुत ही अच्छा वर्क करता है। यदि बच्चों को कॉमन कोल्ड है, उन्हें हल्का सा जुकाम जैसा है, तो भी यह काफ़ी अच्छा वर्क करता है। और गाइस आपको बता दूं कि यदि छोटे बच्चों में किसी प्रकार की इंजरी हो जाती है या फिर यूँ कहें कि उनके स्किन में नॉर्मल चोट आ जाती है और स्किन में स्क्रैचेस वगैरह आ जाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में भी आप azithral liquid का जो है यूज़ करवा सकते हैं। और गाइज़ आपको बता दूं कि इसका जो यूज़ है सिर्फ और सिर्फ अपने डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन अनुसार ही देना है, इसे डायरेक्टली मार्केट से ख़रीद करके अपने बच्चों को नहीं दिया जाता। और गाइज़ बता दूं कि जो azithral liquid का जो यूज़ होता है वो छोटे बच्चों में यूटीआई इन्फेक्शन में भी किया जाता है। यदि छोटे बच्चों को फीवर आ जाता है तो फीवर के कंडीशन में भी हम इसका यूज कर सकते हैं। यदि दोस्तों छोटे बच्चों को निमोनिया हो जाती है और बच्चे को सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है या फिर नाक से सरसराहट जैसी आवाज़ आ रही है छोटे बच्चों में, तो अभी आप इसका यूज कर सकते हैं। और गाइस आपको बता दूं कि यदि छोटे बच्चों को मुंह में अल्सर हो जाते हैं या फिर यूँ कहें कि उनके मुंह में छाले वगैरह हो जाते हैं तो अभी आप इसका यूज करवा सकते हैं। यदि छोटे बच्चों में स्किन में नॉर्मली जो है फुंसियाँ हो गई हैं तो भी जो है आप azithral liquid का यूज करवा सकते हैं। और गाइस बात करें हम azithral liquid के डोज के बारे में, तो जो इसका डोज होता है वो 10 से 12 M G पर K G per day के हिसाब से दिया जाता है। वैसे गाइस इसका जो डोज है वो 3 दिन से 5 दिन तक दिया जाता है। और गाइस बात करें हम azithral liquid के साइड इफ़ेक्ट के बारे में, तो इसके कुछ नॉर्मली साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे कि छोटे बच्चों में नोजिया, वोमिटिंग या फिर छोटे बच्चों में स्किन में स्वेलिंग आ जाना, ये जो है इसके नॉर्मली साइड इफ़ेक्ट होते हैं। कभी-कभी इसके साइड इफ़ेक्ट जो है छोटे बच्चों में बॉडी में स्किचिंग या फिर छोटे-छोटे दाने पड़ जाना, ये जो है इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। बट दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट जो है बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। और गाइस बात करें हम इसके मार्केट प्राइस के बारे में, तो यह मार्केट में आपको 40 से 42 रुपीज़ में मिल जाते हैं। और गाइस बात करें हम इसके प्रोडक्शन के बारे में, तो एलेम्बिक नाम की कंपनी इसका प्रोडक्शन करती है, यानी इसको बनाती है। सो दोस्तों I hope कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। video पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। यदि फिर भी आपके मन में कोई confusion है, कोई सवाल है, तो बेशक आप हमें comment box में comment करके अपने सवाल पूछ सकते हैं। तो फिर मिलता हूँ मैं अपने नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद एंड बाय बाय।